What's up everyone, welcome back to our channel So guys, आज की वीडियो होने वाली है बहुत ही इंटरस्टिंग क्योंकि मैं ऐसी दो प्रोफाइल्स ले आया हूँ आपके लिए वेदान्तु में जिन में आपको सेल्स भी नहीं करना कोई टार्गेट भी अचीव नहीं करना तो यह काफी इंटरस्टिंग होने वाली है यह वीडियो क्योंकि मैं बताने वाला हूँ आपको इन दोनों प्रोफाइल्स के लिए अपलाई कैसे करना है, सैलरी कितनी होने वाली है और इंटर्वियू का क्या प्रोसेस रहने वाला है और यह टोटली work from home होने वाला है तो वीडियो एंट तक जरूर देखना जो पहली प्रोफाइल है वो है quality analyst की इसमें जो package आपको मिलने वाला है वो है 4.8 LPA का अब बात कर लेते हैं as a quality analyst आपको on daily basis करना क्या होगा तो देखो guys quality analyst का basically जो काम होता है वो यह होता है कि आपको auditing करनी है जो भी zoom sessions होते हैं या direct conductions होते हैं उनकी let's suppose मैं salesperson हूँ मैंने कोई zoom session किया या मैं कहीं पे direct conduction करके आया आपको उन parents को call करना है वहाँ से status लेना है कि direct conduction हुआ भी था या नहीं और उसका status क्या निकला basically उन्होंने course को buy क्यों नहीं किया या कब buy करेंगे या क्या status रहा था वहाँ से feedback लेना है आपको basically तो यह आपका role रहने वाला है आपको इसी से related data मिलेगा and आपको रोज 100 calls के around करना है इस profile में वो वाली calls बिलकुल नहीं होती हैं जहाँ पे आपको parents थोड़ा सा भी entertain नहीं करेंगे तो parents यहाँ पे आपकी बात सुनते हैं वो बताते भी हैं कि उन्हें problem कहाँ पे आई तो 5 minute की एक average conversation रहती है और जो talk time यहाँ पे आपको पूरा करना है वो basically 3 hours का है 2.5 hours का talk time average लेकर चलो यहाँ पे जो आपको पूरा करने को मिलेगा and trust me यह पूरा हो जाता है यहाँ पे जो audience आपको मिलने वाली है वो वही audience होगी जिनको sales person sell out करते हैं बद एक चीज़ का फर्क यह आजाता है कि यहाँ पे आप as a feedback person बात कर रहे हो feedback ले रहे हो तो जो parents हैं वो आपको अच्छा खासा entertain करते हैं वो अपनी problems भी share करते हैं कि मुझे course अच्छा नहीं लगा या मुझे ज़्यादा costly लगा यह सारी चीज़ें तो एक average talk time आपका यहाँ पे 5 minutes का बन जाता है तो या 2.5 hours या 2 hours का talk time या 3 hours का talk time आप easily यहाँ पे cover कर सकते हो तो इसकी में काफी अच्छी profile है आपको बस calling करनी है and 4.8 LPA यहाँ fixed है आपको इसके साथ कोई भी incentive नहीं मिलने वाला कोई sales target नहीं है या कुछ ऐसा नहीं है on daily basis आपको एक ही काम करना है and जो भी आपको data दिया जाएगा उनको reach out करना है कैसे भी करके ठीक है तो 100 calls का अगर target दिया जा रहा है आपको on daily basis तो वो आपको पूरा करना है और trust me 100 calls पूरी हो जाती है यार 5-5 minute भी बात करोगे तो easy है ठीक है क्योंकि मैंने बात किया है यहाँ पे जो भी लोग अभी काम कर रहे हैं इस profile में उनके लिए यह job में सीखने को बले ही कुछ नहीं है बट जो package है वो fixed है like उतना tension नहीं है और उतना कोई pressure नहीं है इस profile में प्रोफाइल में क्यात करूं quality analyst के interview process की तो यार जो interview process है basically वो communication skill पे depend करने वाला है आपको यहाँ पे दो round देने होंगे first round जो होने वाला है वो एक telephonic round होने वाला है आपको basically call पे introduction लिया जाएगा and आपकी screening की जाएगी तभी आपको next round में भेजा जाएगा अब बात कर लेता हूं second round की जो की होने वाला है video call interview and यहाँ पे आपसे HR manager या business development manager आपका interview लेंगे and अगर आप यह interview clear कर लेते हो तो यह job आपकी है जो की questions यहाँ पे पूछेने जाएगे वो similar होने वाले है sales से related बाट यहाँ पे कोई आपको scenario नहीं दिया जाएगा कि आपको sale करना है या कुछ ऐसा नहीं बोला जाएगा कि आपको कोई course sell out करके दिखाओ तो simple simple एक normal interview रहने वाला है जहाँ पे जादा जो matter करेगा वो communication skill आपकी matter करेगी और आप कितना confident हो वो matter करेगा जो next profile है वो है sales trainer की जी हाँ यहाँ पे आपको जो package मिलने वाला है वो 5.8 LPA का है आपको job description में इसकी show कर देता हूं because यहाँ पे जो LGBT criteria है वो थोड़ा सा different है quality analyst से guys as a sales trainer आपका जो role रहने वाला है वो यह है कि आपको train करना है जो भी fresher candidates होंगे या वेदानतु जिन भी candidates को sales team के लिए recruit करेगा उनको आपको training provide करनी है कि वेदानतु का course कैसे sell out करना है which कैसे करना है parents को या direct conduction में क्या क्या करना होता है zoom session में क्या करना होता है यह सारी चीज़े आपको उनको बतानी है और sales के बारे में basically आपको guide करना है freshers को इन दोनों profile के work-life balance की बात की जाए तो यार जो quality analyst का work-life balance है वो काफी अच्छा है क्योंकि यह एक stable job होने वाली है आपको like कोई ऐसा pressure नहीं रहेगा sales का बस आपको 100 audience को reach out करना है जो भी आपको data दिया जाए जितने भी calls का उनसे feedback लेना है और आपका काम खतम ठीक है daily basis आपको बस यही करना है यहाँ पे package मैंने आपको बता ही दिया है 4.8 LPA का होने वाला है यहाँ पे sales trainer का जो work life balance है वो कुछ ऐसा रहने वाला है कि आपको train करना है candidates को like two weeks के लिए आपको एक particular amount of candidates दिये जाएंगे जिनको आपको सुबह से ले करके शाम तक train करना है यहाँ पे जो timing है वो 10 a.m. to 6 p.m. की है तो 7 p.m. stretch हो सकती है या 8 p.m. stretch हो सकती है यह depend करता है आपके training skills पे कि आप कितना time दे रहे हो कितना elaborate करके जो freshers हैं उनको बता रहे हो तो यहाँ पे भी like ज्यादा जंजट वाला काम नहीं है आपको बस train करना है candidates को जो आपको training दी जाएगी वही pass on करनी है आपको सामने वाले बंदों को यह थी एक धमाकेदार वीडियो विदानतु के कुछ प्रोफाइल्स पे जिन में आपको sales भी नहीं करना था और target भी कोई achieve नहीं करना है तो guys अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको जाद से जाद से शेयर करना लाइक करना और यार चैनल वो सस्क्राइब कर दो बाबाई टेक केव झाल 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 झाल